प्याज एक्सपोर्ट पर रोक लगे एक महीने का समय पूरा हो गया है। लेकिन महाराष्ट्र की सत्ता में बैठे नेताओं के दावों के बावजूद अभी तक केंद्र सरकार ने इस फैसले को वापस नहीं लिया है। इससे किसानों में केंद्र सरकार के खिलाफ गुसा देखा जा रहा है। खास तोर पर नासिक के किसानों में क्योंकि नासिक देश में प्याज उत्पादन का सबसे बड़ा केंद्र है। यह जिला अपने विशेश तरह के प्याज के लिए जाना जाता है। संयोग से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी 12 जन्वरी को यहां आने वाले हैं। स्वामी विवेकानंद की जैन्ती पर वो यहां राष्ट्रिय युवा महोत्सव की शुरुआत करेंगे। प्यास की निर्यात बंदी से परेशान कुछ किसान सरकार का विरोध करते हुए कह रहे हैं कि प्रधान मंत्री को यहां आना ही नहीं चाहिए क्योंकि यहां के किसानों को उनके फैसलों ने बरबाद कर दिया है। तो दूसरी और कुछ किसानों का कहना है कि हम प्रधान मंत्री का विरोध नहीं करते लेकिन यह जरूर कहना चाहते हैं कि किसानों ने भी आपको वोट दिया था। इस बीच महाराष्ट्र के राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि 12 जन्वरी को प्रधान मंत्री के नासिक आगमन से पहले केंद्र सरकार प्याज को लेकर कोई फैसला कर सकती है। किसान गुसा जाहिर करें। कि सरकार को महेंगाई कम करने की इतनी चिंता है तो अपने पैसे से प्याज बाजार भाव पर खरी दे और लोगों को सस्ता बाट दे। लेकिन जान बूच कर प्याज का दाम गिरा कर किसानों को नुकसान न पहुचाएं। नासिक जिले में तो प्याज की खेती ही किसानों की आजी विका का मुख्य साधन है। केंद्र सरकार अगस्ट से ही प्याज का दाम बढ़ने नहीं दे रही है। सबसे पहले सरकार ने प्याज के एक्सपोर्ट पर 40% ड्यूटी लगाई। उसके बाद प्याज के एक्सपोर्ट पर 800 डॉलर प्रती टन का मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस तै किया। उसके बाद साथ दिसंबर देर रात एक्सपोर्ट पर प्रतिबंद लगा दिया। क्या अब भी सरकार प्याज का दाम और कम करने के लिए कोई और फैसला ले सकती है या फिर एक्सपोर्ट बैन के बाद कोई एक्षन नहीं लेगी। को राहत मिल जाए।